Aakshwani Mumbai केंद्र प्रस्तुत कर रहा है नाटक ऑपरेशन ज़ीरो, लेखक उदय सबनीस और प्रस्तुत करती तनुजा कानडे। तो आइए सुनते हैं नाटक ऑपरेशन ज़ीरो।
कौन है?
मैं हूँ ब्लिस्टो।
आ जाओ। ब्लिस्टो, उसे लाए हो ना?
ये रहा कंधे पर। बाप रे, कितना भारी है।
उसे टेबल पर रख दो, संभाल के।
जी, रखता हूँ। हाँ, कहाँ का है ये? तुमने क्या बताया था?
बंडलपुर का राजा है।
हाँ, बंडलपुर। जब मैं इसे लाने के लिए वहाँ पहुँचा, तब इसके जैसे ही कुछ चार पांच लोगों के साथ रुपए, लाख, करोड़ ऐसे ही कुछ अजनबी अनजान लफ्ज़ इस्तेमाल करते हुए ये कुछ बड़बड़ा रहा था और तभी सबकी नज़र बचाकर मैंने इसे उठा लिया।
बहुत अच्छे। जरा अपना सेवा पत्र तो दिखाओ।
हम्म,
आठ घंटे लगे ना?
नहीं, सात।
तो फिर और एक घंटे के लिए रुक जाओ, मेरी मदद करोगे?
ज़रूर, क्यों नहीं, खुशी से।
तो फिर चलो, उसे बोरी में से बाहर निकाले। आ, आ, आ।
आइए। आ, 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 बोरी में से निकाल कर कौन सी डोरी में उलझाना है इसे? हाँ, अब इसे उलझाना ज़रा मुश्किल ही होगा। अरे अरे, क्या तबीयत, क्या वजन, वही वाह। जब मैं इसे अपने कंधे पर उठाकर ला रहा था तब मेरी पीठ की सभी हड्डियां चीख चीख कर कह रही थीं, बचाओ बचाओ, बाप रे।
चल, अब जरा जल्दी करना चाहिए।
<laughs>
पांच मिनट में होश आ जाएगा उसे। उससे पहले मुझे उसका दिमाग ठीक तरह से काम कर रहा है या नहीं ये देखना है। जरा वो ब्रेन वेव एग्जामिनर देना तो।
ये लीजिए।
ब्लिस्टो, जरा इसका ब्लड प्रेशर चेक करोगे?
जी।
वो हार्ट डिटेक्टर ऑन करना। ओके, सांस ठीक चल रही है ना?
जी।
इसे प्री वैनिशिंग डोज कितना दिया था ब्लिस्टो?
दो डोजेस इंजेक्ट करने पड़े। तबीयत जो शायराना पाई है। <laughs>
ठीक है, तू जा अब।
मेरे सेवा पत्र पर तो दस्तखत करो।
करके रखा है आठ घंटे। ओके, ये ले। बढ़िया काम किया। इतनी सिक्योरिटी में से इसे उठाकर लाना आसान नहीं था।
आसान कामों में हम कभी हाथ नहीं डालते। अच्छा, चलता हूँ।
ठीक है, कल मिलते हैं।
ओके।
अरे सिरपतवा, अरे ओ सिरपति, गर्मा गर्म चाह लेके आवा हमरे वास्ते। हाँ अबे ओ सिरपति, कहाँ मर गया बे ससुर के नाती?
ये लीजिए चाय।
ऐ? सिरपा, अरे कैसन सुआंग रचा लिए हो भाई, तू तो बिल्कुल कोनो तमाशा के नचैया लग रहे हो भाई।
मैं नवीन हूं।
ऐ? नवीन मतबल?
नवीन का मतलब नया।
अच्छा नया, तो फिर वो पुराना किधर गया? अरे भाई कैसा निंदिया है, बेहोशी है या नशा है?
चाय पी लीजिए, ठीक हो जाएगी।
दे दो, पी लेते हैं। अब सुनो, तब तक तू सुरपतवा के बुलाए के ले आवा फटाक से।
यहां श्रीपति नहीं है।
थू थू थू, धा तेरी साला, ई कच्चा है, ई घोड़े का पेशाब है।
जैसे भी हो तुम्हें पीनी होगी, क्योंकि हमारे यहाँ चाय ऐसी ही बनती है, आयुर्वेदिक है।
ऐ? अरे ये तोहरे बाप का राज है का? है? ऐ? यहाँ का राजा कौन है? हम हूं ना। तो फिर चल जा फटाक से अच्छा कड़क डबल शक्कर चा लेके आवा हमरा वास्ते, दो कप, और इका फेंक दे चल।
नहीं
नहीं, अरे ससुर के नाती, नहीं तो हम ही फेंक देते हैं।
अगर चाय फेंकी तो तेरा हाथ कंधे से उखाड़ कर फेंक दूंगा।
ऐ?
चल पी वो चाय फौरन।
कौन है भाई तू? हमरे राजमहल में कैसे घुसा है तुम? अरे अरे कौन है वहां? सरब जितवा, गिरधारी, ओ सुरपति, सुवर्णा स्लमवा, अय्यर, कौनो नहीं है। इस सबका सांप सुंघा दिए हो का है? ठहर जा, हम खुद ही तो ही का सबक सिखावत है। ये तो ये तो विरोधी पक्ष का सैंपलवा लागत है। अरे ओ भैया, का चाहिए तो का पैसा? अरे ऊ लोगन से डबल दे देंगे तो का कितना लेगा? बोल बोल।
उसी के बारे में मुझे तुम्हारे साथ कुछ वार्तालाप करनी है।
ऐ, का बोला? वार्तालाप? अरे बाप रे, वार्तालाप का लफ्ज सुनते ही हमारा शरीर में कपकपी छा जाता है। अब भागो।
भाग मत, तू यहां से भाग कर नहीं जा सकता। राजा तू अपने राजमहल में नहीं।
कहा कहे राजमहल आए तो का भगाई के लाए हो हमका?
नहीं है। हाँ।
अरे राजा के भगाने का सजा जानत हो का है? आए? हम तो के फांसी पे लटका देंगे, तोहरे पूरे खानदान का जलाई के राख कर देंगे, तो हर सब प्रॉपर्टी जब्त कर लेंगे, तो के उल्टा लटका देंगे।
शांत हो जाओ राजा, तू मेरा बाल भी बांका नहीं कर सकता।
ही देखा, खाम खा कौनो झमेला मत खड़ा करिया।
अरे काहे हमसे लफड़ा करत हो? हमरे सैनिक आवेंगे, हमरे कमांडो आवेंगे, पुलिस का तो कुछ नहीं कह सकते हैं, पर होम गार्ड तो जरूर आएगा हमको ढूंढत ढूंढत यहाँ। एक ही मिनट में बंडलपुर तंबाकू जैसे तो के चूना लगाई के मसल डालेंगे। हाँ।
<laughs> कौन से कमांडो? होमगार्ड्स, सैनिकों की बात कर रहे हो तुम?
अरे हम रे
यहाँ कोई परिंदा तक पर नहीं मार सकता, क्योंकि तुम अब एक ऐसे टापू पर हो जिसका अस्तित्व बाहर के किसी को भी पता नहीं चल सकता। ये टापू तुम्हारे ही देश में है, पर तुम्हारे नक्शे पर नहीं दिखाई देगा।
<laughs> अरे सुबह सुबह बाग चढ़ा लिए हो का गुरु है? अरे बबुआ, ये दुनिया में हमार कमांडो का नंबर दो है, हमारा सैनिक का नंबर तीन है। अरे होम गार्ड का नंबर पता नहीं है, पर दस के अंदर तो जरूर होगा। इतना ही नहीं, हमार भेजे हुए साठ लाइट जौन है आकाश में, उके लाइटली नहीं लो, उके प्रकाश से तो कौनो नहीं बच सकत है, उके नजर तो सारे विश्व पे पड़ती है बबुआ।
तुम्हारे रक्षक तो यहाँ पहुँच नहीं सकते। हाँ, अगर सैटेलाइट की बात कर रहे हो तो उनका भी कोई फायदा नहीं, क्योंकि हमारे वैज्ञानिकों ने हमारे इस टापू को एनवीरो नामक वायु से ढक रखा है हमेशा के लिए, जिसकी वजह से सूर्य किरणों के अलावा और कोई भी किरणें बाहर से अंदर नहीं आ सकती या अंदर की किसी भी चीज से निकली हुई किरणें बाहर नहीं जा सकती। इसलिए हमारे टापू की किसी भी चीज की फोटो आकाश मार्ग से नहीं ली जा सकती। और तो और हमारे टापू के चारों तरफ सिर्फ पानी ही पानी है, इसलिए तुम्हारे वैज्ञानिकों की दृष्टि में भी ये एक बरमूडा ट्रायंगल जैसा ही कुछ होगा, क्योंकि सैटेलाइट द्वारा लिए गए फोटो में यहाँ सिर्फ वैक्यूम ही वैक्यूम नजर आएगा और समुद्र मार्ग से यात्रा करने वाले हर एक जहाज को इस तरफ आता हुआ रास्ता टालने के लिए कहा जाता होगा। इसलिए बंडलपुर के महाराज, अब आपका बंडलपुर से संबंध हमारे हाथ में है, ये मत भूलिएगा।
ठीक है, हम समझ गए। पर भाई हम का कहते हैं कि तोहरे गुप्तचर जब हमको अगवा करके ला रहे थे तो हमरे कमांडो पहली धार के चढ़ाए के लुढ़क गए थे का?
नहीं, पता नहीं। हमने दो रसायन विशेषज्ञों ब्लीस्टो और जोना को तुम्हें लाने के लिए भेजा था।
अरे तो फिर वो हमका दिखाई कैसे नहीं दिए?
लिक्विड एनवीरो शरीर पर लगाने से आदमी गायब हो जाता है, सामने वाले को नहीं दिखता।
अच्छा,
तुम्हारे भी शरीर पर लिक्विड एनवीरो लगाया, सीधे एक बोरी में ठूंस दिया और एक पल में तुम यहाँ। हमारे डी टी ओ थर्टीन तंत्र विज्ञान की वजह से आदमी मन की गति से कुछ ही पलों में कहीं भी पहुँच सकता है।
<laughs> मतलब स्टार ट्रैक जैसा ना जो टीवी पर दिखावत है।
उफ, टीवी, टेलीविजन, उसे हम नहीं रोक सके। लोग मानते ही नहीं। उन किरणों को तो अंदर लेना ही पड़ा। टेलीविज़न।
पर एक बात हमारी खोपड़िया में घुस नहीं रही है। अब वैसे हमारा शिक्षा का मर्यादा बस पांचवीं कक्षा तक है, ऊपर से हमारा विज्ञान से रहा सैंतीस का आंकड़ा। पर ये बात हमका समझाई दो भैया कि कौनो एक उपटन शरीर को लगाने से आदमी गायब हो जाता है, आए विश्वास नहीं होता है।
अच्छा, एक मिनट। कोरम्बो,
जी आया, कहिए।
कोरम, इसे जरा यहाँ से वहाँ धकेलना।
ये कौन है? अरे अरे रुक भाई, अरे बाप रे बाप, भूत है, भूत भूत।
ये भूत वूत कोई नहीं है, ये है कोरम्ब।
आपको तकलीफ दी, माफी चाहता हूँ। अरे काहे के माफी, हमका धकेल दिया यहाँ से हुआ, हमका कहीं लग गई होती तो। अरे तुहार अपने नौकर को भाई कहो ना जरा यहाँ से बाहर निकले।
वो मेरा नौकर नहीं, रसायन शास्त्र का विद्यार्थी है कोरम्ब।
हैं?
जाओ तुम।
साला फूकनी का कहीं झटका लगाई के हमका झकझोर के रख दिया। वो वक्त तो तुम भी हमका धमकी दिए थे कि चाय नहीं पियोगे तो तुम्हारा हाथ तोड़ के फेंक दूंगा। अरे कोनो बात हुई, शराफत का जमाना ही नहीं रहा।
माफी चाहता हूँ, मैं तुम्हें हाथ तक नहीं लगाना चाहता। अगर तुमने मेरा काम किया तो वार्तालाप शुरू करें।
ए चचा, अरे क्या काम है हमसे, वो बोल दो तुरंत। का रास्ता बनाए का कॉन्ट्रैक्ट चाहिए? अनऑथराइज्ड बिल्डिंग गिराना चाहते हो का? अरे हॉस्पिटल के डुप्लीकेट दवाई सप्लाई करे के इच्छा है का? या दारू के भट्टी डालना चाहते हो?
नहीं
नहीं। अच्छा तो फिर स्मगलिंग करना है का? शेयर बाजार का कोनो लफड़ा करना चाहते हो? गरद बेचोगे का कि खोपड़ी बनाओगे? अरे हम हूं ना, तू कर दो शुरू, पुलिस कोर्ट सब हम मैनेज कर लेंगे। ये सब पैसा का खेल है बाबू, तू कर दो शुरू, अपना जो कुछ हिसाब किताब होगा बाद में देख लेंगे।
नहीं,
नहीं तो क्या डायरेक्ट पैसा चाहते हो? अरे बोल कितना, एक लाख, दस लाख, करोड़?
बस मूर्ख इंसान, बस। पैसे के इर्द गिर्द भिन भिनाते हुए कीड़े, बहुत हो गया। बहुत ही नीच, क्षुद्र, घटिया इंसान है तू। पैसों के अलावा कोई भी इच्छा, आकांक्षा, महत्वाकांक्षा नहीं जिसके पास। ऐसे एक बहुत बड़े शून्य के समान है तू। असल में मुझसे बात तक करने की हैसियत नहीं तेरी, पर क्या करूं, मजबूर हूं। बोल, वार्तालाप शुरू करूं?
हाँ हाँ हाँ, करो भाई करो।
तो हमारा ये टापू निसर्ग विज्ञान, तंत्र विज्ञान, तत्व, इन सभी मायनों में तुम लोगों से बहुत ही आगे है, स्वतंत्र और स्वनिर्भर है। हमें किसी भी क्षेत्र में तुम लोगों की मदद की आवश्यकता नहीं, पर हमारे दुर्भाग्य से हमारा इलाका तुम्हारे ही देश में है आधुनिक तंत्र विज्ञान से बहुत सारे फायदे उठा लिए हैं हमने, पर आजकल उससे कुछ नुकसान भी सहना पड़ रहा है हमें। कहने की बात यह है कि आधुनिक तंत्र विज्ञान, एडवांस टेक्नोलॉजी, हाँ अब कैसे समझाऊं? अब देखो, ये है।
अरे ये तो टीवी है, टेलीविजन हमरे पास है। हाँ।
सही कहा, पर हमारे पास है ट्रांसवर्ल्ड विजन।
हैं?
पूरी दुनिया दिखती है इसमें। हर एक चैनल पर अलग-अलग देशों के मेन चैनल्स दिखाई देते हैं।
अरे बारे बबुआ, तब तो मजा लूटा ससुर। घर पर बैठे बैठे पूरी दुनिया देख रहे हो। मतलब तुम कितना भी लफड़ा करो, जनता को कौनो खबर नहीं होगी। वो तो पूरी दुनिया के दर्शन करे में मशगूल होगी ना।
वही तो सब गड़बड़ है। हमारी जनता को दुनिया की कोई भी भाषा समझ में नहीं आती, सिर्फ अपनी छोड़कर। हमारे लोग सिर्फ दृश्य देख सकते हैं, वो डायडोल, डील डॉल, वो हिंसाचार, भ्रष्टाचार, व्यभिचार, पैसों की खातिर होने वाले झगड़े, अत्याचार, ये सब देखकर हमारे लोगों का मन विचलित हो रहा है। आजकल वो ऐसी चीजें मांगने लगे हैं जो हमारे यहाँ बनती ही नहीं। जहां देखो वहां छोटे-छोटे बच्चे मशीन गन, पिस्तौल जैसे घातक शस्त्रों की कल्पना करें, ठो ठो आवाज करते हुए कुछ गलत खेल खेलने लगे हैं। उसी खेल को पसंद करते हैं। ये सब कुछ रोकना होगा, ऐसा हमें लगता है।
हमें मतबल?
हमारे विशेषज्ञों की समिति को।
<laughs> मतबल हाई कमान को है। <laughs>
<laughs> नहीं, विशेषज्ञों की समिति को। हमारे यहाँ हर एक विभाग का कार्यभार उस क्षेत्र के विशेषज्ञ को सौंपा गया है। उस क्षेत्र के विद्यार्थी उस विशेषज्ञ का चुनाव करते हैं। जैसे मैं अर्थव्यवस्था संभालता हूं।
अर्थव्यवस्था मतलब खजांची हो तुम आए तब तो भैया तोरे अकेले के हाथ में खजाने का चाबी होगा। भाई वाह, फिर अपना हाथ जगन्नाथ, लागी भूख के खाई ला, ऊपर से तनख्वाह मिल रही ला।
खजाना, तनख्वाह, पैसा, कब बाहर आओगे तुम लोग इस दलदल से?
अरे काहे को बाहर आए भाई? खुद के अर्थव्यवस्था के एक्सपर्ट कहते हो और पैसा का महत्व भी नहीं जानते हो। अरे आदमी का पास पैसा ना हो तो उसकी कीमत क्या है इस दुनिया में आए? अरे दुनिया के गाड़ी चलत है पैसों के पहिए को ऊपर। हाँ
नहीं राजा, दुनिया की गाड़ी चलानी चाहिए मेहनत के पहियों पर, मेहनत की शक्ति पर।
शक्ति?
मैं अर्थव्यवस्था संभालता हूं, वो मेहनत की शक्ति है, रुपयों के नोटों की नहीं। कीमत मैं काम के दर्जे की जानता हूं, कागज के टुकड़े की नहीं।
<laughs> <laughs> मेहनत के शक्ति। अरे उका कौन पूछा था भाई? जा जरा बाहर जाके देखा तो कौनो दुकानदार के बोल दो हम मेहनत करता हूँ उका बदले हमका एक किलो प्याज दे दे। वो कहेगा पहले अंटी में से दस रुपया निकाला तुहार मेहनत गई तेल लगाने है।
लेकिन यहाँ ऐसा नहीं होगा राजा। यहाँ मैं अगर बाहर कहीं भी जाऊँ और सिर्फ मेरा यह कार्ड दिखा दूँ तो मैं जो चाहूँ वो सब कुछ पा सकता हूँ। पैसे देने की कोई ज़रूरत नहीं पड़ेगी।
अरे ये का है? राशन कार्ड है का?
नहीं, सर्विस क्रेडिट कार्ड, सेवा पत्र। मैं जितने घंटे मेहनत करता हूँ वो सब इस कार्ड पर नोट किए जाते हैं। इनके बदले में जो चाहूँ और वो भी सिर्फ जितनी ज़रूरत है उतनी ही मांग सकता हूँ।
पैसा नहीं देना पड़ता है का?
हमारे यहाँ पैसा है ही नहीं। हमारे मेहनत की कीमत हम कागज़ के चंद टुकड़ों में नहीं तय करते। हमारे पसीने का रंग तुम्हारे रंग बिरंगे नोटों जैसा फीका नहीं। वो एक बार लग जाए तो निकलता नहीं। उसकी कीमत कभी घटती नहीं या उसके कभी रद्दी कागज़ नहीं बनते। हमारे इलाके के हर एक आदमी के पास सर्विस क्रेडिट कार्ड है। उसे जो क्षेत्र अच्छा लगता है, अर्थात उसके बारे में आवश्यक जो ज्ञान पाने के बाद ही उस क्षेत्र में वो काम करे। उसने जितने घंटे मेहनत की है वो अपने विशेषज्ञों से उस कार्ड पर नोट करा ले और चला जाए। उसके बदले में वो खाना, पीना, कपड़ा, निवास जैसा चाहे और जब चाहे पा सकता है।
अरे तू कम्युनिस्ट हो का?
नहीं, हम किसी भी प्रचलित इज्म पर विश्वास नहीं करते। ये हमारा जनता राज है। सिर्फ पैसा कमाने के लिए हम ऐसे क्षेत्रों में काम नहीं करते जिनमें हमें रुचि ना हो, और इसलिए विज्ञान, शिक्षा, तंत्र विज्ञान, संस्कृति, इन सभी क्षेत्रों में हम तुम लोगों से सैकड़ों मील आगे हैं। पर
पर का? अरे सब कुछ तो ठीक ठाक चलिए रहा है, सब कुछ कुशल मंगल है ये है, तो फिर और क्या चाहते हो हैं? अरे हमका काहे लटकाई के रखे हो यहाँ?
क्योंकि मुझे अपने देश को तुम्हारे देश से बचाना है। हमारे अति आधुनिक प्रसारण माध्यमों के कारण तुम्हारे देश की एक भयानक परछाई मेरे देश पर पड़ी है और मुझे वो मिटानी है। हमारे लोगों के दिमाग पर सवार होता हुआ ये पैसों का भूत मुझे उतारना है।
ए भैया देखो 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 हमारी बात सुनो, हम कोनो तांत्रिक मांत्रिक नहीं है जो भूत उतारेंगे। इमा हम क्या कर सकते हैं, हमारा क्या संबंध है इससे?
संबंध है पैसों के लिए जिस देश में नंगा नाच चल रहा है उस देश के राजा तुम हो, इसलिए तुम्हारा संबंध तो सबसे पहले है।
ठहरो ठहरो, तो फिर अब, अब अच्छा अब मतलब का बात बोलो आगे।
सिगरेट के पैकेटों पर सिर्फ वैधानिक चेतावनी देने के बजाय सिगरेट की फैक्ट्री बंद करवाना अच्छा होगा। सांप समझ के जमीन को पीटने के बजाय सांप को ही मार डालो, है कि नहीं?
ए भाई हमरे तो कुछ समझ में नहीं आया।
ई तो बताई दा कि हम का करी का करी बोला।
तुम्हें तुम्हारे देश में पैसे की कीमत शून्य करनी होगी। अभी इसी वक्त वैसा हुक्म देना होगा अपने अर्थमंत्री को। कहो, नोटों की छपाई बंद कर, टकसाल बंद कर आज से। मेरे पास कैमरा है ए I D forty five. इस मीटर पर अगर उसे सेट किया जाए तो तुम्हारे देश के सभी टीवी स्क्रीन पर तुम देखने लगोगे। उनका कहना है कि जैसा मैं कहता हूं वैसा करो, वरना भून दिए जाओगे। सभी नोटों को इकट्ठा करके जला दो, कह दो उनसे।
नहीं रे भैया, नोट जला दो, अरे नए नोटों की छपाई बंद कर दो, ये कैसे हो सकता है आए? अरे लोग गोबर भर देगा हमारे मुंह में, बैंक शेयर बाजार का ताला लग जाएगा फटाफट, सभी लोग भिखारी हो जाएंगे, एक दूसरे का गला घोटे लगेंगे। अरे हमरे राज की तो ऐसी की तैसी हो जाएगी। अरे भैया असल में हमारे पास पैसा है, यही खातिर हम राजा हूं। बिना पैसे के हमारी हालत तो बिल्कुल कुत्ता बराबर है।
तो क्या हुआ? ये क्रांति है राजा, शून्य भार अर्थ क्रांति, बहुत कुछ नष्ट हो जाएगा, पर कुछ दिनों के बाद मेहनत की शक्ति से निर्माण क्षमता का नया अंकुर जन्म लेगा, उत्पादकता की नई बहार आएगी और कौशल का यह महावृक्ष एक घनी छाया देगा सारी दुनिया को, और संतोष की इस छाया में बैठकर सभी लोग सुख के फल खाएंगे। अरे पगले, इस सबके सामने तुम्हारा वो फूटी कौड़ी का शेयर बाजार, बेकार कागजों के बलबूते पर खड़ी बैंकों से लेकर तुम्हारी खाल भी न खाने वाले इस नाकाम कुत्ते की क्या कीमत?
वाह वाह भैया वाह, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया है तुम्हारी कल्पना, पर हमरे पल्ले कुछ नहीं पड़ा है। <laughs> ये देखा, तोहार इच्छा हो तो ई कल्पना पर कौनो नौटंकी तमाशा नहीं तो सिनेमा निकाल सकत हैं, पर तुम जो कहत हो ना वो नहीं हो सकत है।
ठीक है, तो फिर तुझे खत्म करने के अलावा मेरे पास और कोई चारा नहीं।
अरे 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 ए भैया, ए भैया, ई का करत हो भैया?
ये पिस्तौल है, आम पिस्तौल जैसा नहीं। बस ट्रिगर दबाने की देर है, कुछ खतरनाक किरणें तुम्हारे शरीर के पार हो जाएंगी। तुम मरोगे नहीं, सिर्फ तुम्हारी चमड़ी जल जाएगी, आंखें बाहर निकल आएंगी, हाथ पांव अलग हो जाएंगे, पर मरोगे नहीं।
हैं?
तुम जिंदा रहोगे, कराहते हुए, दर्द से पीड़ित फड़फड़ाते रहोगे। फिर तुम्हारे बचे खुचे धड़ को मैं यहां छत से लटका कर उल्टा टांग दूंगा, हमेशा के लिए, मौत की राह तकते हुए। चलेगा?
ए भैया नहीं नहीं, हमको मत मारो भैया, हमरे बाल गोपाल अनाथ हो जाएंगे, हमारी रानी सरकार विधवा हो जाएंगी। अरे ई वक्त तो हमरे बिरा में रोते रोते उस सब की आंखों का पानी भी सूख गया होगा, हमारा जनता शोक सागर में डूब गई होगी, हमरे दरबारी, हमरे मंत्रीगण, यहाँ तक कि हमरे फौजी हमरी खोज में सब वही गांव शहर जंगल तक छान डाल रहे होंगे। अरे हमका मत मार भैया, हम तोरे पांव पड़ते हैं भैया।
मूर्ख, गधे हो तुम।
ऐ?
इतने बरसों से राजा की पगड़ी पहने घूम रहे हो तुम, पर आज तक अपने देश की राजनीति तक नहीं जान पाए। कैसे जानोगे? ऐश आराम में मशगूल जो थे। राजा होने का मतलब तुमने कभी समझा ही नहीं। आँखें खोलकर कभी परिस्थिति का सामना किया ही नहीं तुमने। हवा के साथ आँखें मूंद कर अपना भी रुख बदलने वाले मुर्गे, रानी रो रही होगी तेरी। हम्म? देखना चाहते हो?
हाँ।
तुम्हारे दरबार का शोक सागर देखना है तुम्हें?
हाँ।
देख देख सामने उस ट्रांसवर्ल्ड विजन की पर्दे पर, देख।
कुलशीलवती, परकीय भाषा विभूषित, परदेश कला सुसंस्कृत, सिलाई काम, बुनाई काम अलंकृत, राजमान्य राजकीय सलाहकार रानी साहिबा पधार रही हैं। निगाह नीचे रखो।
रानी सरकार की जय, रानी सरकार की रानी सरकार की।
जय जय जय।
ए चुप, जय जयकार कम करो जरा। तुम लोग मंत्री हो या बैंड बाजा? अरे कोई सुनेगा तो क्या कहेगा?
आज मेरे यार की शादी है, आज मेरे यार की।
चुप चुप, आज कौन सा दिवस है?
बेंदूर वृषभ पूजन का दिन है। हाँ।
हाँ, इसीलिए तो तुम सभी मंत्रियों को यहाँ आमंत्रित किया गया है।
<laughs> आज बकरीद है।
चुप, बिल्कुल सही कहा। आज तुम सब बकरों की बलि चढ़ानी है। अबे ससुरो, गधे की औलादो, आज अपने देश का नेता चुनना है हमें।
हाँ।
वैसे तो बहुत ही आसान काम है, पर हमारी इच्छा है कि नेता के चुनाव आना पोज होवे के चाहिए, यही खातिर।
पर रानी सरकार, महाराज जीवित है भी या नहीं, ये कंफर्म तो होने दीजिए ना।
अब और का कंफर्म होना बाकी है रे? आए, हमने आज सफेद साड़ी पहन ली, सिंदूर नहीं लगाया, मेकअप भी जरा लाइट ही किया है, गहने निकाल कर रख दिए, पान नहीं खाया, यहाँ तक कि सेंट भी नहीं लगाया। ये सब देखकर हमार पति परमेश्वर परलोक सिधार गए हैं, ये बात कंफर्म नहीं होती है का?
पर रानी सरकार, महाराज तो सिर्फ लापता हैं, उन्हें एकदम मृत घोषित करना ठीक नहीं ना।
ए चुप बे, काय को रो रहा है बे?
महाराज के लापता होने पर और कर भी क्या कर सकते हैं?
रो, सिर्फ रोते ही रहो। जरा हमारी तरफ भी देखो, देखो हम कैसन कॉन्फिडेंटली खड़ी हूँ। अब हम जो कहते हैं चुपचाप सुन लो।
जी।
हमार पति ई कुर्सी छोड़ के गए, मतबल ई दुनिया छोड़ के गए।
हाँ।
अंडरस्टैंड?
जी हाँ।
हाँ, ई देश कोनो के खातिर रुकत नहीं।
हम्म।
बात के गांठ बांध लो, नया नेता चुन लो और जाओ अपना अपना घर।
ओके जी, पर इस बार राज्य का कार्यभार संभालने का सम्मान साउथ को ही मिलना मांगता जी। अब देखो एवरी टाइम ऊपर का लोग ऊपर का कमाई करके बैठते और हम लोग इधर बैठते लुंगी संभालते जी।
ए लुंगी नीचे करना बे कथकली। ए शाला शादा लुंगी ना संभाल सकते तो राज कैसा संभालेगा रे तू? हैं? ए राजा होने का वास्ते ना अकल लगती बाबा अकल। आणि टकल नाही चालते बाबा नुसता। ए ए ए, અને આખા બંડલપુરમાં ના અકલનું ઠેકા ખાલી हमरे પાસે જ છે। એ શાલા આપણ અંગૂઠા છાપ જરૂર હાયા પણ ઓન ટુ કા ફોર અને ફોર ટુ કા વન એક મિનિટમાં કરું છું હા આમ. હા એવા માટે આપ તો રાજા હામી જ છે હામી જ છે રાજા.
ओ ठहर सुअर पुत्र, तुम राजा बनोगे तो फिर हम क्या गोलियां बांटते फिरेंगे पगड़ी डाल के?
હે? હમ.
ज्यादा चालाक बनने की कोशिश मत करना खबीज की औलाद। हमारे यहाँ आजकल गेहूं के मुकाबले बंदूक की गोलियों की फसल ज्यादा होती है, ध्यान में रखना। बोलो पाकिस्तान जिंदाबाद,
हाँ जिंदाबाद
जिंदाबाद
जिंदाबाद,
जिंदाबाद
जिंदाबाद।
हाँ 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 हाँ, आपकी मांगे पता है हमें।
जिंदाबाद।
आज तलक कोई कमी महसूस हुई?
जी नहीं।
तुम लोग हमारे मामले में दखल अंदाजी मत करना।
बोलो पगड़िस्तान जिंदाबाद पगड़िस्तान।
जिंदाबाद, जिंदाबाद।
चुप! तो हमारे कहने का मतलब है राजा कौन होगा, राज का भार कौन संभालेगा, ये सवाल ही नहीं उठता हमारे यहाँ होते हुए।
सरकार पर महाराज तो
उनके विषय में अब कोई चर्चा नहीं होगी। वो लुढ़क गए, बात खत्म।
पर रानी साहिबा, नेता का चुनाव पार्टी के नियमों के अनुसार लोकशाही पद्धति से होना चाहिए। हाँ।
हाँ।
लोकशाही? कैसन लोकशाही? कौन ढक्कन का कहत है कि हमारे यहाँ लोकशाही है? अरे गए पचास साल से तुम लोग राजनीति में खा पी नहा धो रहे हो, लेकिन कभी लोकशाही नाम की चीज चखी भी है तुमने? हाँ?
लेकिन रा, राजनीति के उसूलों से बेईमान होना।
अरे खरीद लिए हैं तुम्हारे उसूल हमने। तुम्हारी घर गृहस्थी हमारे फेंके हुए टुकड़ों पर चल रही है, ये मत भूलना। और अगर तुम लोगों को हमारा फैसला मंजूर नहीं तो चलते बनो, हम दूसरों को खरीद लेंगे। हमारे पास विदेशी बैंकों में इतना पैसा है कि चाहे तो हम पूरा राज खरीद सकते हैं। हाँ, तुम सब लोग अकल के दुश्मन हो और हम <clears throat> अकल और सकल दोनों की रानी हूँ। राजनीति का खेल कैसे खेला जाए ये तो हमने ही महाराज को सिखाया था, क्योंकि तुम लोगों के बीच रहकर राजनीति का खेल कैसे खेला ना जाए ये हम अच्छी तरह समझ गए हैं। महाराज के सभी भाषण, यहाँ तक कि किले पर से दिया जाने वाला भाषण भी हम ही लिख के दिया करते थे, क्योंकि हमार धनी तो रहे अंगूठा छाप और हम रहे फॉरेन रिटर्न एजुकेटेड। तुम लोगों का संबंध ही का है राजघरानों से?
हमारे ग्रैंड ससुर, हमारे ससुर, हमारे मिस्टर सभी राजा थे। इसलिए राजनीति से सबसे नजदीकी संबंध हमारे सिवा और किसका हो सकता है? इसलिए अब हम ही रानी हैं, हम ही राजा हैं, हम ही इस देश के सत्ताधारी हैं। <laughs>
अरे बंद कर, बंद कर दो टीवी के।
माफ़ी चाहता हूँ राजा, मुझे तुम्हें वो दृश्य नहीं दिखाना चाहिए था, लेकिन देख लिया ना तुमने।
हाँ।
तुम जिसे शोक सागर कह रहे हो वो एक भयानक मृग तृष्णा के अलावा और कुछ भी नहीं।
अरे औरत के बारे में हमें कौनो शिकवा नहीं, पर हमारी रानी सरकार खुद ही, अरे हम हमेशा उन्हीं का सुनत रहे, उसे कभी झूठ नहीं बोले रहे, फिर भी वो- अरे पर पति जिंदा है कि मर गया, ये बात पूरी समझने से पहले सुहाग का निशानी उतारने का काम मत बोला।
एक बहुत ही भयानक चक्रव्यूह में फंस गए हो तुम लोग। इस चक्रव्यूह को भेद राजा, फाड़ डाल, जला डाल, इस नोट के जंगल को जमीन में दफना दो, उस कागज के तूफान को शून्य कर दो, रुपए की कीमत अर्थहीन बना डाल उन नाकाम सिक्कों को।
अरे जायदा भैया जायदा, हमका कुछ भी करे के इच्छा नहीं है, जिंदा रहे के भी इच्छा नहीं है। हाँ।
नहीं राजा, इस तरह मैदान छोड़ के भागने से काम नहीं चलेगा। ये सब तुम ही कर सकते हो, तुम ही ले सकते हो ये निर्णय।
ठीक है, अगर हमरा जनता के खुशी मिलता है तो हम तैयार हूं, तैयार हूं हम।
तो तो आइए महाराज, मैं कैमरा और टेलीकास्ट सिस्टम ऑन करता हूं।
राम राम सब ही लोगन के हमरा राम राम। नहीं नहीं, हड़बड़ाने का कोनो बात नहीं है, पर हम जिंदा हूं, समझे? हम आज एक हुक्म देता हूं, आज से हमरे देश में रुपया पैसा का मूल्य हम शून्य करता हूं। आज के बाद पैसा का कीमत शून्य, जीरो, सब ही नोट सिक्का कैंसिल।
Thank you Maharaj, thank you very much. शून्य बार अर्थ क्रांति की जय हो।
अभी आप सुन रहे थे नाटक ऑपरेशन ज़ीरो, जिसके लेखक थे उदय सबनीस। इस नाटक में भाग लेने वाले कलाकारों का भूमिका अनुसार पात्र परिचय इस प्रकार है। नवीन और मंत्री हरीश मिश्र, राजा और कोराम्ब प्रदीप शुक्ल, रानी शीला शुक्ल, बिलेस्टो और मंत्री राजीव सारस्वत। निर्माण सहयोग महेश सुभेदार का था और इस नाटक को प्रस्तुत कर रही थी तनुजा कानडे। ये नाटक AKASHVANI MUMBAI केंद्र की भेंट थी।